Hello everyone, good morning and welcome back to my new vlog. और अभी टाइम हो रहा है सुबह के बज रहे हैं दस और बस नहा धो के मैं हो गई हूँ रेडी। और आज है मकर संक्रांति, तो आप सभी को मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं। और आज सुबह ना बहुत तेज़ कोहरा था और अब धूप निकल आएगी, सूर्य भगवान दिख रहे हैं। और बस सबसे पहले साफ़ सफाई की और फिर हमने नहाया और बस अब रेडी हो गए हैं। और अब मैं जा रही हूँ पूजा करने। पूजा करेंगे और भगवान जी को भोग लगाएंगे। आज मकर संक्रांति है तो भगवान जी को गुड़ और तिल का भोग लगाएंगे, रेवड़ी का भोग लगाएंगे, फिर जाएंगे मंदिर। और बस हमने नहा लिया है, अभी रियान सो रहा है, रियान ने नहीं नहाया है। और ये देखो सो रहे हैं। नहाना है, बुड़की लेना है, बुड़की। गंगा जी नहीं गए हैं तो घर में ही ले लो, हैं घर में ही बुड़की ले लो। चलो पापा आ रहे हैं, फिर तुम नहा के आओ। और ये देखो धूप निकल आएगी, सन सूर्य भगवान निकल आए हैं। और आज बहुत तेज़ से कोहरा था, अब तो थोड़ा थोड़ा कम हो गया है कोहरा। ये देखो मेरा घर पूरा साफ हो गया है, घर क्लीन हो गया एकदम से। और आज बनेगी मूंग दाल की मंगौड़ी। तो दाल फूल गई है, पहले पूजा कर लेते हैं, मंदिर हो आते हैं, फिर इसके बाद लग जाएंगे, दाल को धुलेंगे, दाल को पीसेंगे और बस फिर सारी चीज़ें डालेंगे, प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया सब डाल के फिर मंगौड़ी बनाएंगे और भगवान जी को भी भोग लगा देंगे। और मेरे यहाँ ना तिल चटकाए जाते हैं, तिल और गुड़ चटकाए जाते हैं, तो वो मुझे चटकाना है। थोड़ी सी आग जलाएंगे और उसमें फिर तिल डालेंगे, गुड़ डालेंगे। फिर भगवान जी के बर्तन धो लिए हैं और पहले भगवान जी नहवाएंगे और फिर भोग लगाएंगे। और ये लगा ली मैंने प्लेट, रेवड़ी का भोग लगाएंगे और तिल को चटकाना है, तिल और गुड़, गुड़ और रखना है इसमें। तो भाई पूजा हो गई है मेरी, तैयारी हो रही है तिल चटकाने की। तो यहाँ अब वो नहीं है ना, गोबर की कंडी नहीं है, तो भैया ये रख लिया मैंने नारियल का जटा, उस पर कपूर रखेंगे और कपूर रख लिया है, बस इसमें आग जलाएंगे। गुड़ डाल दो, गुड़, गुड़। ओम नमः शिवाय, तिल, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। तो हमारी पूजा हो गई है और हमने यहाँ तिल भी चटका लिए हैं। तो हमारे यहाँ ना जो गोबर की कंडी होती है ना, उसको जला के और उस पर फिर तिल चटकाते हैं, उसी पे अच्छे से चटक जाते हैं। तो हमारे पास तो थी नहीं, तो हमने यहाँ क्या किया कि एक कपूर का टुकड़ा रख लिया और इसी में आग लगा के उसी से मैंने तिल चटका लिए, सभी लोगों ने चटका लिए। रियान भी उठ गया था, रियान भी नहा के आ गया है, इसने भी पूजा कर ली है, तिल चटका लिए। और आज के दिन ना तिल चटकाए जाते हैं, बहुत ही अच्छा होता है और बच्चों को भी करवाना चाहिए, बच्चे भी सीखते हैं और जब हम लोग करेंगे ना तभी बच्चे सीखेंगे। तो बस घर की पूजा करने के बाद हम लोग आ गए हैं नीचे मंदिर। तो मंदिर हमारी सोसाइटी में ही है, तो यहाँ हम लोग जल चढ़ाएंगे शिव जी को। तो हम लोग मंदिर होके आ गए हैं और अब मैं बना रही हूँ यहाँ पे चाय। तो इधर बन रही है चाय, चाय पी लेते हैं। और इधर हो रहा है दूध बॉयल। और ये पराठे मैंने गरम कर लिए हैं, आलू के पराठे हैं जो मैंने रात को बनाए थे, तो अभी चाय के साथ खाएंगे आलू के पराठे और फिर बनेगी मंगोड़ी। ये देखो कितनी बढ़िया धूप आ गई है, यहीं बैठ के करेंगे अपना चाय नाश्ता। वाओ। तो चाय नाश्ता हमारा हो गया है और इस टाइम ना धूप भी अच्छी आ गई है और ठंड इतनी ज़्यादा हो रही है, धूप निकल आती है ना तो थोड़ी सी राहत मिल जाती है। और इसके बाद मैं आ गई यहाँ किचन में और बस यहाँ मैं लग गई हूँ अपने कामों में। तो बस दाल फूल गई थी, दाल को मैंने अच्छे से धो लिया है, अब इसको पीस लेंगे। तो मैंने मिक्सी से पीस लिया है दाल को और दाल पीसने के बाद मैं यहाँ कर रही हूँ चटनी की तैयारी। तो मैं बना रही हूँ टमाटर की चटनी। तो उसके लिए मैंने लिए हैं दो टमाटर लिए हैं और उसमें मैं डालूँगी हरा धनिया, हरी मिर्ची। तो सारी चीज़ें मैं लगा लूँगी इकट्ठी और फिर इसको ग्राइंडर जार में डाल के पीस लेंगे। तो ये देखिए मैंने दो टमाटर लिए, उनको कट कर लिया है, तीन चार हरी मिर्ची डालेंगे और इसमें थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा डालेंगे और हरा धनिया डाल दिया है। और इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा, लगभग एक डेढ़ चम्मच जीरा डालेंगे चटनी के हिसाब से। और इसमें डालेंगे नमक और इसको पीस लेना है। और ये चटनी ना बहुत अच्छी लगती है मंगौड़ी के साथ। तो बस यहाँ देखिए चटनी पिस गई है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इससे। और बस चटनी को हम यहाँ निकाल लेंगे और इसके बाद अपनी बाकी की जो तैयारी है वो करेंगे। तो बस दाल पीस ली है और इसके लिए मुझे थोड़ा सा अदरक किसना है तो वो मैं किस लूँगी। तो एक टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है, उसको मैंने किस लिया है। और बस अब इसमें डालूँगी प्याज। तो बहुत खूब सारा मुझे प्याज डालना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने प्याज ले लिए हैं, चार पाँच प्याज लिए हैं। और जितना ज़्यादा प्याज डालेंगे उतना ही अच्छा लगता है। तो बस यहाँ प्याज को छीलेंगे और इसके बाद इसको कट कर लेंगे। तो बिल्कुल रफली इसको काटना होता है। तो बस प्याज काटना ना बड़ा मुश्किल लगता है। तो यहाँ देखो प्याज काटने में ना मेरी हालत ख़राब हो गई है। तो बस प्याज काटूंगी और इसके बाद इसमें डालेंगे हरा धनिया, हरी मिर्ची, सारी चीज़ें काट लेंगे। चटनी बन गई है बढ़िया सी टमाटर की चटनी। और यहाँ पूरी तैयारी कर ली है। अदरक, थोड़ा सा अदरक मैंने किस लिया है, हरी मिर्च डालेंगे इतनी और इतना हरा धनिया डालेंगे काट के। और यहाँ पे इतना सारा मैंने प्याज कट किया है। और बस इन सारी चीज़ों को मिलाएंगे दाल में।
तो यहाँ मैंने सारी तैयारी कर ली है और जितनी भी चीज़ें थी वो सब मैंने दाल में मिला ली हैं। प्याज हुआ, हरा धनिया हुआ, हरी मिर्ची हुई, इसमें पालक भी काट के डाल सकते हैं, अगर पालक नहीं है हरी मेथी भी डाल सकते हैं। लेकिन हमने ना इसमें सूखे मसाले नहीं डाले हैं, सिर्फ जो हरी धना मिर्च होती है ना पत्ती वाली, बस वही डाली है और नमक मिला लिया है। और ये मेरे पास हरी मिर्च रखी हुई थी, इनको मैं भर के सेकूँगी। तो मिर्च में मैंने बीच से कट लगाया और उसमें जो बीच का जो पार्ट होता है, बीज वगैरह होते हैं ना, वो मैंने निकाल दिए हैं और उसमें खूब दाल भर के और इसको मैंने कढ़ाई में डाल दिया है और इसको मैं सेकूँगी। और इसको ना धीमी आंच पे सेकेंगे तो बहुत अच्छे से सिक जाएगी, क्योंकि ना इसमें जो दाल भरी हुई है वो बहुत अच्छे से सिकना चाहिए, तभी ये मिर्च खाने में अच्छी लगेगी। साथ में मैंने थोड़ी सी मंगौड़ी भी तोड़ दी थी, तो वो भी देखिए सिक गई हैं। और हमारे यहाँ ना मकर संक्रांति के दिन मंगौड़ी ही खाते हैं, हमारे यहाँ खिचड़ी नहीं बनती है। तो बस आज यही हम लोग खाएंगे। और पूड़ी सब्जी भी बनाते हैं, लेकिन हमने पूड़ी सब्जी नहीं बनाई है क्योंकि मंगौड़ी से ही पेट भर जाएगा, पूड़ी सब्जी कोई खाएगा नहीं। तो बस आज मंगौड़ी ही बनेगी। और यहाँ पे मैंने सभी को खाने के लिए दे दिया है मंगौड़ी। और ये एक मिर्च और मैं सेकूँगी क्योंकि ये मैं रियांत के लिए सेक रही हूँ। होता है ना जब बच्चे देख लेते हैं ना तो बच्चों को भी सेंग लगती है कि हमें भी मिर्च खानी है। तो यहाँ मैं एक और मिर्च सेक रही हूँ। तो इसमें मैंने दाल भर ली है और अच्छे से ऊपर भी थोड़ी सी दाल को लपेट दिया था और बस इसको भी सेक लेंगे। और इसके बाद फिर मैं खाऊंगी। और मैंने यहाँ साथ के साथ चाय भी रख दी है गैस पे बनने के लिए। और बस चाय और मंगौड़ी खाएंगे तो गर्मा गर्म मंगौड़ी हो और चाय मिल जाए, मज़ा ही आ जाता है। तो बस यहाँ मैं अपने लिए प्लेट लगा रही हूँ, चाय भी बन गई है और चाय को भी मैं छान लूँगी। और जैसे ही मैंने चाय छानी तुरंत ही आवाज़ आ गई, मुझे भी चाय चाहिए, तो रियांत को भी चाय चाहिए। तो जब बनाते हैं ना तब तो बोला नहीं है, और जब बन गई है तब बोलेंगे ना तो फिर बस मुझे फिर गुस्सा आ जाता है। तो फिर मैंने इसी में से थोड़ी सी चाय रियांत को दे दी है। और बस यहाँ पे बैठ के अब मैं अपना नाश्ता करूँगी। तो बस सब लोग खा चुके हैं, रियांत के पापा खा चुके हैं, रियांत यहाँ पे अपनी मंगौड़ी खा रहा है और ये मैं अपनी भी प्लेट लेके आ गई हूँ। और बस यहाँ बैठ के हम लोग अपनी मंगौड़ी खाएंगे। और इसी के साथ मैं अपनी इस वाली वीडियो का कर रही हूँ यहीं पे एंड। तो ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा? अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.